बहुत पहले की बात है एक गरीब इंसान अपनी गरीवी से बहुत परिसान हो गया था अपनी गरीवी के कारण उसका अपने परिवार का पालन पोसंद करना बहुत कठीन हो गया था एक पत्मी और दो पुत्रों के भरन पोसंद के बोज ने उसके मन में उथल पुतल मचा दी थी इसी उथल पुतल के चलते उसने घर छोड़ कर भाग जाने का निर्णाय ले लिया और एक रात वो चुपचाप अपने घर परिवार छोड़ कर चला गया वो रात में बीना किसी मनजिल को निठारिद किये चला जा रहा था जब वो एक नदी के किनारे पहुंचा तो उसने देखा भगवान बुद्ध अपने सिस्यों के साथ टेरा डाले हुए हैं ये देख उसने निन्नाय लिया कि वो सन्यासी हो जाएगा और भगवान बुद्ध का सिस्या बनकर उनक ये िन्ने साथ ही रख ले भगवान बुद्ध ने उस गरीब इनसान पर कृपा करगे उसे अपना सिस्या बना लिया उसके बाद जब भगवान बुद्ध का काफिला आगे बड़ा तो वो भी उनके साथ ही चल पड़ा गर्मी का महीना था भगवान बुद का का पकाकिला चलता चला जा रहा था जब वो एक जंगल में पहुँचे तो सभी लोग पेड के नीचे विश्राम करने के लिए रूप गये गर्मी के कारण भगवान बुद को काफी जोरों की प्यास लगी थी उन्होंने अपने नए सिस्य से कहा यहाँ पास में एक सरवर है तुम जाके वहाँ से पानी ले आओ भगवान बुद का आदे सुनकर वो सरवर से पानी लेने चल पड़ा जब वो सरवर के पास पहुँचा तो उसने देखा कुछ जंगली जानवर सरवर में उद्धम मचा रहे हैं परंतु जब वो सरवर के पास पहुँचा तो सभी जानवर डार कर भाग गये उस सिस्या ने सरवर के पास जाकर देखा कि सरवर का पानी जानवरों के उद्धम मचाने के कारण काफी गंदा हो गया था सरवर का किचट और सड़े गले पत्ते पहार उबर कर आ गये थे इतना गंदा पानी देखकर वो बिना पानी लिये ही वापस आ गया और आकर भगवान बुद्ध से बोला भगवान उस सरवर में तो बहुत ही गंदा पानी था उसे तो प्या ही नहीं जा सकता सिस्य की बात सुनकर भगवान बुद कुछ ते तक कुछ नहीं बोले फिर भगवान बुद का जा उसी सरोवर से जाकर पानी ले आओ भगवान बुद का ये आदेश सुनकर वो सिस्य पानी लेने चलतो पड़ा परंतु मन में यही सोचता जा रहा था कि भगवान बुद्ध इतने गंदे पानी को पिएंगे कैसे जब वो चलता हुआ सरवर के पास पहुंचा तो ये देखकर चकित रह जाता है कि सरवर का पानी निर्मल और स्वच हो गया है वो पानी लेकर भगवान बुद्ध के पास आता है और उनसे ये प्रस्ना करता है कि थोड़ी देर में सरवर का पानी इतना साफ कैसे हो गया तब भगवान बुद्ध ने उसे समझाते हुए कहा जब जानबर पानी में उद्धम मचा रहे थे तब उसका किचड उपर आ गया था परन्तु कुछ डेर सांथ रहने पर किचड वापस नीचे बैठ गया और पानी फिट से निर्मल हो गया इसी प्रकार हमारे मन की भी स्थित्ती होती है जीवन की भागदोडी और कठिनाईयां हमारे मन में उथल पुथल पैदा कर देती है और तब हम गलत निर्ने ले लेते हैं परन्तु कोई भी निर्ने लेने से पहले अगर हम अपने चित को सांथ रखें और धीरज पुरवक बैठ कर सोचें हमारे मन की वो उथल पुथल भी पानी के कीचड की तरह नीचे बैठ जाती है और तब हम जो निर्ने लेते हैं वो हमेशा ही सही होता है इसलिए बुरे समय में इंसान को कभी भी धीरज नहीं खोना चाहिए भागवान बूद का उपतेश उसके समझ में आ जाता है अगर हमारी कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमेशा खुस रही है